Everyone, welcome to Raj Economics and Commerce classes. मैं हूं नीरज कुमार और आज मैं आप लोगों के बीच एक न्यू टॉपिक को लेकर के आया हूं जो कि है आपका Public Expenditure। इसका क्या मीनिंग है, इसके क्या डिफरेंट क्लासिफिकेशंस, मतलब कि इसके टाइप्स हैं, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके पहले एक ब्रीफ नॉलेज है ना कि अगर आप इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं, graduation या मास्टर्स के स्टूडेंट है, या फिर आप यूजीसी नेट का प्रिपरेशन कर रहे हैं, सीयूटी का प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, आप offline classes करना चाहते हैं तो Ranchi में हमारा सेंटर है, आप देख सकते हो, स्क्रीन पे आपको नंबर भी मिल जाएगा, आप उस पर कॉल करके कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको डिटेल में स्टडी जो है, डिटेल में क्लासेस सारे मिल जाएंगे। क्योंकि अभी जब मैं public expenditure बताने जा रहा हूं, ये ऑब्वियसली बात है ब्रीफ रहेगा, ठीक है, कम समय में आपको रिवीजन के तौर पे मैं बता रहा हूं, ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, ठीक है। बाकी आप डिटेल में क्लासेस चाहते हैं, पीडीएफ में नोट्स चाहते हैं, प्रिंट फॉर्म में नोट्स चाहते हैं, तो आप जो है Ranchi के सेंटर ऑफलाइन कोचिंग में ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। टॉपिक है public expenditure। इसका क्या मीनिंग है? देखिए, public expenditure की बात जब भी की जाए तो इसका मतलब होता है गवर्नमेंट के द्वारा किया गया स्पेंडिंग, है ना, for the sake of welfare या for the development of the country. सरकार जब खर्च करती है देश के लोगों के कल्याण के लिए, लोग कंट्री का डेवलपमेंट के लिए, तो वो होता है जनरली public expenditure। पुराने जमाने में क्या होता था कि कहा जाता था least taxation least government activity, मतलब least government activity least taxation, ठीक है। सरकार को कम टैक्स लगाना चाहिए, सरकार की एक्टिविटी कम होनी चाहिए। लेकिन केन्सियन इकोनॉमिक्स आने के बाद क्या रोल ऑफ द गवर्नमेंट बढ़ गया। तो जब सरकार का रोल बढ़ता है तो ऑब्वियस सी बात है सरकार का एक्सपेंसेस बढ़ता है, ठीक है। तो public expenditure का प्रेजेंट टाइम में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, खास करके डेवलपिंग कंट्री में, जहां पे बहुत ही ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है, पॉवर्टी है, ठीक है। ऐसे सिचुएशन में अगर सरकार खर्च नहीं करेगी तो लोगों के पास इनकम नहीं आएगा, है ना। तो public expenditure सिंपल सा मीनिंग है गवर्नमेंट के द्वारा किया गया खर्च, है ना, वो हमारा पब्लिक स्पेंडिंग होता है। इसका मेनली पर्पस होता है सरकार का क्या, लोगों का वेलफेयर करना, कंट्री का डेवलपमेंट करना, जो पुराना लोन लिए हैं उसको चुकाना, ठीक है, ये सब चीजें हैं public expenditure के अंतर्गत। अब अगर इसके टाइप्स की बात करें, सबसे पहला क्या दिया हुआ है आपका, दिया हुआ है रेवेन्यू एंड कैपिटल एक्सपेंडिचर, ठीक है। तो रेवेन्यू एंड कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब क्या हुआ, अगर हम बात करें रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की तो इसका मतलब होता है सरकार का रेगुलर बेसिस पे होने वाला खर्च, है ना, मतलब सरकार का ऐसा खर्च जिससे लायबिलिटी घटता नहीं हो, किसी प्रकार का एसेट्स गवर्नमेंट के लिए बनता नहीं हो, ठीक है, वो होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। जैसे सरकार रेगुलर बेसिस पे लॉ एंड ऑर्डर कायम करने के लिए रेगुलर खर्च कर रही है, इंप्लॉई को पैसा दे रही है, ठीक है, ओल्ड एज पेंशन दे रही है, तो इससे क्या हुआ, सरकार का लायबिलिटी नहीं घटता। एक बार दे दिए फिर नहीं देना, ऐसा नहीं, कंटिन्यू रेगुलर बेसिस पे आपको देना पड़ेगा। क्लियर है? तो ये होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। वहीं कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है, कैपिटल एक्सपेंडिचर कहता है कि जब सरकार खर्च करेगी तो उससे एसेट्स का निर्माण होता हो, सरकार का लायबिलिटी घटता हो। जैसे सरकार ने क्या किया, पुल बनाया तो एक एसेट्स आया ना, और लायबिलिटी ये भी कम हुआ कि भाई अब वहां पे हमको जो है फिलहाल अभी तुरंत पूल हमें बनाना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में एसेट्स का फॉर्मेशन नहीं होता है, कैपिटल एक्सपेंडिचर में एसेट्स का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट क्या है आपका? नेक्स्ट है आपका development and non development expenditure, ठीक है। डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर सिंपली क्या कहा जाए, जिससे डेवलपमेंट वर्क होता हो, जैसे रोड बनाना, ट्रांसपोर्टेशन को सुविधा देना, जिससे प्रोडक्शन करने की कैपेसिटी बढ़ती है, जिससे कंट्री का डेवलपमेंट होता है, ये हमारा क्या हो गया, डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर, है ना। वहीं नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर क्या होता है, इसका मतलब होता है जब गवर्नमेंट इस प्रकार के खर्च करे जिससे कोई डेवलपमेंट वर्क नहीं हो रहा हो, जैसे वार का प्रिपरेशन करना, ठीक है, वॉर लड़ना, इस उस वार के समय होने वाला खर्च, इससे डेवलपमेंट नहीं होता है, ठीक है, उल्टा डेवलपमेंट को घटाता है। जैसे देखते हो आजकल बहुत सारा वॉर का सिचुएशन कंट्री में बना, मतलब दुनिया में बना हुआ है, रसिया यूक्रेन का चला ही जा रहा है, ईरान इराक का शुरू हो गया है, ठीक है। तो वो उस समय इस वॉर में जो खर्च हो रहा है, ठीक है, ये नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर है, वो डेवलपमेंट उससे नहीं हो रहा है, ठीक है ना। लेकिन पता नहीं फिर भी वॉर लड़ रहे हैं, है ना, एक ईगो पे हो रहा है, प्लस में बहुत सारा पुराना बदला है जो निकाला जा रहा है एक दूसरे से। खैर वॉर नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इससे नुकसान पूरा दुनिया को होता है, है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, planned expenditure, unplanned expenditure. Next हमारा है प्लान्ड एक्सपेंडिचर। क्या होता है, जब प्लानिंग करके सरकार खर्च करे, जैसे फाइव ईयर प्लान इंडिया में चलता था, इंडिया क्या प्लान करती थी कि आने वाला पांच सालों में हम ऐसे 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 खर्च करेंगे, तो ये क्या हो गया, प्लान्ड एक्सपेंडिचर, ठीक है। अनप्लान्ड जो अचानक से हो गया, कोई प्लानिंग नहीं हुआ, जैसे कोविड जब आ गया तो क्या गवर्नमेंट ने प्लान करके रखा था कि बीस में कोविड आएगा, कोविड आएगा तो हमें इतना खर्च करना है? नहीं। तो ऐसा खर्च जिसमें गवर्नमेंट प्लान ना करे, है ना, अचानक से वो खर्च करना पड़ जाए, वैसा सिचुएशन आ जाए कि खर्च करना पड़ रहा है, वो अनप्लान्ड एक्सपेंडिचर कहलाता है, ठीक है ना। तो ये है आपका पब्लिक एक्सपेंडिचर का मीनिंग और इसके डिफरेंट काइंड्स या डिफरेंट टाइप्स। क्लियर है? तो मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा, है ना। कि यूनिवर्सिटीज लेवल, खासकर Ranchi University, विनोबा यूनिवर्सिटी के जो बच्चे हैं उन लोगों का जो पब्लिक फाइनेंस मेजर पेपर में है उनका दिमाग में रख करके मैं ये टॉपिक आपको बता रहा हूं। बाकी सभी के लिए जिनको भी पब्लिक फाइनेंस पढ़ना है सबके सिलेबस में टॉपिक तो होगा ही होगा, है ना। तो चलिए आज कहीं तक मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। और अधिक इंफॉर्मेशन के लिए कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप उस पर कॉल कीजिए। Telegram channel है Raj Economics के नाम से, वहां पर टेलीग्राम में आप ज्वाइन कीजिए। चलिए धन्यवाद।